नमस्कार दोस्तों, मैं Ranjit Kumar Study4Goals पे आप सबों का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, झारखंड सचिवालय JSSC CGL 2021-22 कंप्लीट खोरठा के सिलेबस में हम खोरठा भाषा पद्य भाग का दूसरा क्लास देखेंगे और इस क्लास में फ्रेंड्स हम आँखिक गीत कविता संग्रह का एक पोएम नाँच बाँदर नाँच रे, जो श्रीनिवास पानूरी जी के द्वारा लिखा गया है, इसे हम डिटेल में देखेंगे, इसका हिंदी भावार्थ समझेंगे और इससे बनने वाले वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी देखेंगे। अगर आप खोरठा सिलेबस के अकॉर्डिंग देखें तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पोएम है। आप निश्चिंत रहें कि यहाँ से 2 से 3 क्वेश्चंस हर सीट में, अगर मैं प्रैक्टिस सीट बनाऊंगा वहाँ पे हर सीट में आएंगे और I hope कि जो एग्ज़ाम होगा वहाँ पे भी यहाँ से 2 से 3 प्रश्न पक्का पूछे जाएंगे। तो एक ईजी पोएम है, इसको अच्छे से समझ लीजिएगा तो 2 से 3 मार्क्स आपके फिक्स हो जाएंगे। इसके अलावा बता दूं फ्रेंड्स, अगर आप Study4Goals पे नए हैं तो झारखंड सचिवालय JSSC CGL को टारगेट करके अब तक 15 प्लस वीडियो लेक्चर बनाए जा चुके हैं। अगर अभी तक आपने इन सब वीडियोस को नहीं देखा है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल जो हमारा है वहाँ प्लेलिस्ट विजिट कीजिए और इसके अलावा Study4Goals का android app है उसे भी डाउनलोड कीजिए और वहाँ पे ये सारे कंटेंट आपको व्यवस्थित रूप से मिल जाएगा, तो आप ईजिली वहाँ पे पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स आते हैं हम बिना देरी किए हुए आज के टॉपिक पे और आज का पुस्तक है वह है आँखिक गीत। यह क्या है फ्रेंड्स, तो खोरठा कविता संग्रह है। कई बार इस तरह के भी प्रश्न पूछे जाते हैं कि पुस्तक का नाम दे दिया, आपको पूछ देता है कहानी संग्रह कविता संग्रह क्या है। इसके लेखक कौन है, श्रीनिवास पानूरी जी। थोड़ा सा प्रकाशन वर्ष आप सुधार लीजिएगा। प्रथम प्रकाशन इसका 2000 में हुआ था और द्वितीय बार मतलब दूसरे बार यह 2019 में प्रकाशित हुआ है। बाकी मैं इसका PDF जब अपडेट करूँगा ऐप पे तो वहाँ पे मैं इसका करेक्शन कर दूंगा। इस पुस्तक में फ्रेंड्स 71 कविताएं हैं और 11 क्षणिकाएं हैं, तो आपको यह भी ध्यान रखना है। एक्चुअली जब मैं इसका पहला पोएम जो था बताया था आई समर गीतेक देशें, तो उसमें इस पुस्तक के बारे में और डिटेल में बताया था। तो आप बार बार चीज़ों को ना बताते हुए आप अगर सिस्टमेटिक हमारे कंटेंट को फॉलो करते हैं तो आपको समस्या नहीं होगा। चलिए आते हैं श्रीनिवास पानूरी जी के बारे में जानते हैं। हम बार बार श्रीनिवास पानूरी जी के बारे में इसलिए भी बताते हैं क्योंकि यह भी एक ऐसा बिंदु है जहां से 2 प्रश्न 3 प्रश्न कंफर्म पूछे जाएंगे एग्जाम में, तो आपको बार बार पढ़ना है ताकि वह चीज़ें आपके दिमाग में सेट हो जाए। इनका जन्म 25 दिसंबर 1920 को हुआ था और इनके जन्म दिवस को ही खोरठा दिवस के रूप में मनाया जाता है। मृत्यु कब हुआ था फ्रेंड्स, तो 7 अक्टूबर 1986 में। जन्म स्थान इनका है बरवा अड्डा, कल्याणपुर, धनबाद। माँ का नाम था दुखनी देवी, पिताजी का नाम था शालिग्राम पानूरी। इनकी प्रमुख प्रकाशित रचनाओं की बात करें तो बाल किरण कविता संग्रह है, दिव्य ज्योति कविता संग्रह है, मेघदूत यह एक काव्य संग्रह है, उसका ये रूपांतरण किए थे, हिंदी माने खोरठा रूपांतरण किए थे। और इसके अलावा तीतकी कविता संग्रह है, राम कथामृत है, चाबी काठी उदबासल कर्ण, ये दोनों नाटक है और कुसमी एक कहानी है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कृति हैं श्रीनिवास पानूरी जी का, जो आपको याद रखना चाहिए। अक्सर प्रश्न पूछा जाता है कि खोरठा का भीष्म पितामह किन्हें कहा जाता है। इसके अलावा पूछा जाता है कि यह उपाधि उन्हें किसने दिया था, किसने कहा था। तो खोरठा का भीष्म पितामह श्रीनिवास पानूरी जी को कहा जाता है। और किसने कहा था? तो विश्वनाथ दसौंधी राज ने कहा था। खोरठा का वाल्मीकि इन्हें पंडित रामदयाल पांडे ने कहा था। खोरठा का टैगोर इन्हें डॉक्टर चतुर्भुज साहू ने कहा था। खोरठा नागार्जुन विकल शास्त्री ने इन्हें कहा था और 25 दिसंबर को इनके जन्म दिवस को ही खोरठा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये कुछ बेसिक जानकारी था जो आपको जानना चाहिए। यहाँ से भी प्रश्न बन सकते हैं, सिर्फ पोएम से ही प्रश्न नहीं पूछेगा, क्योंकि आप वेटेज देखेंगे। एक्चुअली मैं बहुत जल्द ये किस सेक्शन से कितने मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे उसका वेटेज का एक वीडियो बना दूंगा, ताकि आप इजीली किस सेक्शन पे कितना समय दें ये समझ पाइएगा, ठीक है। आँखिक गीत पुस्तक का 91 नंबर का पोएम है फ्रेंड्स, नाच बांदर नाच रे। नाच बांदर नाच रे कविता के माध्यम से फ्रेंड्स जो कवि हैं श्रीनिवास पानूरी, वो उस समय जो यहाँ का समाज है वहाँ पे जो एक भेदभाव था या फिर असमानता था या फिर दो तबके के बीच में जो गैप था उसे दिखाने का प्रयास किया है। मतलब एक व्यंग्य के रूप में इसे आप कह सकते हैं। देखिए पोएम जो होता है फ्रेंड्स वह कवि अपने हिसाब से लिखता है। कवि सम, समाज में फैले या फिर प्रकृति से जुड़ा चीज़ों का मर्म एक कम लाइनों से संजो कर उसको लिखा जाता है। बाकी जो पढ़ने वाले होते हैं उसे थोड़ा उसी में ही अपने हिसाब से चीज़ों को समझते हैं और उसका मर्म निकालने का प्रयास करते हैं। तो मैं अपने स्तर से जो समझा हूँ इस पोएम में, मैं पहले क्या कर रहा हूँ आपको पोएम पूरा रीड कर दूंगा। देन हमने पीछे नीचे इसी पीडीएफ के नीचे हमने भावार्थ लिख रखा है और बाद में वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, तो उसे हम समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। चलिए हम एक एक करके पहले पढ़ लेते हैं और उसी के साथ साथ कुछ मैं बताते जाऊँगा, बाकी मैं डिटेल में भावार्थ बताऊँगा। पहला लाइन कह रहा है फ्रेंड्स, नाच बांदर नाच रे, मोर चाहे बाच रे, तोर खातिर सुसनी साग हमर खातिर माछ रे। तो पहले दो पंक्तियों का मैं बाकी डिटेल में भी बताऊंगा, बाकी मैं थोड़ा थोड़ा यहाँ बता देता हूँ ताकि वो आपके दिमाग में पोएम सेट है। कई बार पोएम के चार लाइन पूछ के आपको दे के आपको पूछ देगा कि कौन सा किताब का है, किसने लिखा है, इस तरह के भी प्रश्न बनते हैं। तो नाच बांदर नाच, बांदर का अभिप्राय फ्रेंड्स यहाँ पे झारखंड के मूल निवासियों आदिवासियों से संबंधित है। और यहाँ पे मोर मतलब मरना, चाहे बाँच मतलब बचना, मतलब बोल रहा है नाच बांदर नाच रे, तुमको जो करना है करते रहो, तुमको जितना काम करना है करो, मरो चाहे बचो, जो दूसरा तबका है उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। यहाँ पे बोल रहा है तोर खातिर सुसनी साग, सुसनी साग अभाव का प्रतीक है कि एक तरह से स्टैंडर्ड यहाँ पे दिखा रहा है कि तोर खातिर सुसनी साग हमर खातिर माछ रे, मतलब एक यहाँ विलासिता को शो कर रहा है और एक अभाव को शो कर रहा है कि सुसनी साग क्या होता है, एक नॉर्मल साग होता है, आसानी से मिल जाता है। तो जनरली कौन गरीब गरीब लोग होते हैं वे लोग इसका जनरली देखिए, कुछ लोग अगर मानते हैं कि उसे शौक के रूप में खरीदते हैं या फिर बेनिफिट के लिए खरीदते हैं, लेकिन किसी को जो खाना मजबूरी है तो वो तो उसके लिए क्या है, अभाव को प्रतीत कर रहा है। तो यहाँ पे जो पोएम में है वही बताया जा रहा है कि तोर खातिर सुसनी साग, हमर खातिर माछ रे। मतलब एक एक वर्ग जो है सो पूरी तरह से मजबूत है या फिर विलासिता में है, जबकि दूसरा वर्ग है कि अभाव में है, लेकिन पहले वर्ग को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, वो मरे चाहे जिए, उसके कल्याण के बारे में नहीं सोच रहा है, यही कवि यहाँ पे बता रहे हैं। फिर कह रहे हैं नाच बांदर नाच रे, मोर चाहे बाँच रे, हमर खातिर सोना चांदी, तोर खातिर कांच रे। तो यहाँ भी सोना चांदी है जो संपदा को दिखा रहा है कि एक तबका के पास बहुत संपत्ति है, बहुत संसाधन है, लेकिन दूसरे तबका के पास क्या है, कांच है। कांच क्या है, यहाँ भी भी कांच अभाव का प्रतीक है। फिर कह रहे हैं नाच बांदर नाच रे, मोर चाहे बाच रे, ठीक है। आगे बता रहे हमर खातिर दलान घर, तोर खातिर गाछ रे। फिर यहाँ पे वो गैप को दिखाया जा रहा है कि एक तबका है, यानी जो वो पहला तबका है पूंजीपति तबका है, या फिर जो बाहर से आए, झारखंड में बाहर से आए लोग हैं। देखिए बाहर से आए लोग कहने का सेंस सिर्फ दस साल, पाँच साल या बीस साल कहने से नहीं है। आप पिछले पाँच सौ सालों का इतिहास देखेंगे तो झारखंड में हुआ यही है कि बाहर से लोग आए, चाहे फिर विदेशी शासक रहे हों, चाहे अंग्रेज रहे हों, चाहे दूसरे राज्यों के लोग रहे हों, यहाँ के जो आदिवासी मूल निवासी लोग हैं उन्हें जो मिलना चाहिए, जो उनका हक है, जिस तरह से उनका विकास होना चाहिए, उस तरह से विकास हुआ नहीं, एक्चुअली में होने नहीं दिया गया। इस तरह से सिस्टम व्यवस्थित किया गया, चीज़ों को बनाया गया, और या आप राजनीतिक तौर पे कहें या फिर उसको मतलब एक प्लान के तहत कहें, इस तरह की चीज़ें यहाँ पे देखने को मिली है। अगर आप वर्तमान परिदृश्य में लोगों को लगता है कि वर्तमान जो होता है कि लगता है कि नहीं अभी तो कुछ बदलाव का, एक्चुअली जब आप देखेंगे तो अभी तो लगता है कि नहीं सबसे आइडियल समय अभी चल रहा है, अभी कुछ बदलाव नहीं हो सकता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप गौर से देखें तो अभी भी ये परिस्थितियाँ हैं। अभी एक मैं छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ कि गवर्नमेंट ने सेवेंटी फाइव परसेंट जो प्राइवेट कंपनियाँ भी हैं, जो यहाँ की प्राइवेट कंपनियाँ हैं, वहाँ पे भी लोकल वर्कर्स या लोकल स्टाफ को लिए अभी हेमंत सरकार ने इस संदर्भ में एक प्रावधान कर रखा है। तो ऐसा क्यों ज़रूरत पड़ा? आप इस पोइम को अगर देखेंगे तो ऐसा ज़रूरत बस इसी कारण से है कि कहीं ना कहीं जो यहाँ के मूल निवासी लोकल हैं उन्हें वह अधिकार नहीं दिया जा रहा है जो उन्हें मिलना चाहिए। और एक्चुअली में इस पोइम में, पूरा पोइम में कवि ने यही कहने का प्रयास किया है कि यहाँ पे बाहर से लोग आएँ, अपने इंडस्ट्रीज़ लगाएं, अपने लिए खूब अच्छे अच्छे संसाधन जुटाएं, अपने लिए एक अच्छा सा महल बनाएं, अच्छा सा घर बनाएं, लेकिन यहाँ के जो लोकल लोग थे, जो यहाँ पे सदियों से रहते आ रहे हैं, उनके लिए कोई वैसा कल्याण का काम किया नहीं गया। मतलब यहाँ का आप वन संपदा बोलें या फिर खनिज बोलें, इन सब चीज़ों का दोहन हुआ, लेकिन उसका बेनिफिट यहाँ के लोकल लोगों को नहीं मिला। लोकल लोग को जितना विकास होना चाहिए था उतना नहीं हो सका। तो यही चीज़ को, यही फासला को, यही गैप को कवि ने बताया है। एक्चुअली होना, मैं इस कविता के से यह होना चाहिए था कि बाहर से लोग आएँ, यहाँ की चीज़ों का सदुपयोग किया या उपयोग किया या दुरुपयोग किया, पर ये सब करते करते हुए यहाँ के जो लोकल थे, मूल निवासी थे, उनका भी कल्याण करने के लिए सोचना चाहिए था। लेकिन यहाँ पे बताया जा रहा है कि मोर चाहे बाँच रे, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, यही कवि कह रहे हैं, ठीक है। तो कुछ ये बातें आपको समझना चाहिए, इन सब चीज़ों से आपको चीज़ें ध्यान में रहेगा। तो वही कह रहे हैं यहाँ पे, हमर खातिर धलान घर, तोर खातिर गाछ रे, नाच बांदर नाच रे, मोर चाहे बाच रे। तुम काम करते रहो, चाहे जो करना है, परेशान होते रहो, आप मरो चाहे बचो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम अपने विलासिता अपने में मस्त हैं, ठीक है। तो यह कुछ कवि, यह कुछ पोइम का मैं नॉर्मली बता दिया कि क्या अर्थ होना चाहिए। और बाकी इसके अलावा कुछ प्रमुख शब्द आए हैं, वह है बांदर। तो यह झारखंड के मूल निवासी आदिवासियों के आशय के संबंध में कवि के द्वारा उपयोग किया गया है। मोर मतलब मरना है, बाँच मतलब जिंदा रहना है, दलान मतलब पक्के घर से सेंस है, गाछ मतलब पेड़ है, या यहाँ पे पोएम में गाछ का सेंस पेड़ है, झुग्गी झोपड़ी है, इस तरह से है। सुसनी साग एक प्रकार का साग होता है, सुनसुनिया साग भी इसको कई क्षेत्र में कहा जाता है, तो यह आप ध्यान रखिए। अब चलिए आते हैं फ्रेंड्स, इस सिस्टमेटिक भावार्थ में लिख रखा हूँ, उसे मैं पढ़ देता हूँ, आप समझ लेना, ठीक है। बाकी चीज़ें तो ऊपर ही मैं जो बताया उससे बहुत I hope कि बहुत हद तक आपको क्लियर हो गया होगा। उक्त पंक्तियों के माध्यम से कवि श्रीनिवास पानुरी समाज में फैले भेदभाव पर व्यंग्य कटाक्ष करते हुए कहना चाह रहे हैं कि समाज का एक तबका दूसरे तबका के जीने मरने का परवाह किए बगैर अपनी भोग विलासिता में डूबा हुआ है। उक्त पंक्तियों में प्रयुक्त बांदर का आशय झारखंड के मूल निवासियों एवं आदिवासियों के संदर्भ में प्रयुक्त किया गया है, जिनका लगातार बाहरियों बाहरियों मैंने बताया कि क्या क्या हो सकता है, बाहरी में दूसरे देश के लोग भी हैं, राज्य क्षेत्र दूसरे राज्य क्षेत्र के शासक रहे हों, अंग्रेज रहे हों, एवं अन्य राज्यों के राजनीतिक षड्यंत्र, इन सब चीज़ों से मतलब झारखंड जो है, झारखंड के लोग हैं वे प्रभावित रहे हैं। और अगर आप झारखंड के निवासी हैं तो I hope कि आप इस चीज़ को अच्छे से समझते होंगे, और अगर नहीं समझते हैं तो थोड़ा सा दिमाग आसपास दौड़ाइए, आपको समझ में आएगा, ठीक है। इसके द्वारा शोषण या हक छीना जा रहा है। यहाँ के लोगों के लिए सुसनी साग, ये सुसनी साग कहने का क्या आशय है कि अभाव वाला खाना, खान पान, मतलब हाँ अभाव वाला मतलब ऐसा खान पान है जिससे उन्हें संपूर्ण मतलब एक कह सकते हैं ना कि उन्हें जो मिलना चाहिए, खाने से जो मिलना चाहिए वह नहीं मिल रहा है, और यहाँ पे भेदभाव के सेंस में यूज किया गया, ठीक है। तो यहाँ के लोगों के लिए सुसनी साग, अभाव वाला खान पान, तो बाहरियों के लिए माछ, विलासिता एवं उच्च भोजन का प्रावधान है। यहाँ के लोगों के लिए कांच, अभाव या सस्ते सामग्रियों से जीवन व्यतीत करना, कांच का मतलब सस्ते सामान से, मतलब, अ, मतलब अभाव का ये एक प्रतीक है। तो बाहर से आकर यहाँ के भोले भाले लोगों को बहलाकर, ठग कर या यहाँ के संसाधन एवं खनिज संपदाओं का दोहन तथा कल कारखानों के निर्माण से मतलब सोना चांदी, विलासिता एवं ऐसो आराम के संसाधन दूसरा तबका अर्जित कर लिया है। और यहाँ के मूल निवासी आदिवासियों जिए या मरे, इससे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है, ऐसा कवि पोएम में बताना चाह रहे हैं। आगे कवि कहते हैं कि एक तबका के लिए दलान मतलब पक्के घर हैं, बड़े बड़े भवन हैं, वहाँ जहाँ पे विलासिता के सभी संसाधन हैं, तथा दूसरे तरफ एक तबका के पास घर तक नहीं है, वह पेड़ के नीचे रहने को या झुग्गी झोपड़ी में रहने को मजबूर है, तथा विलासिता के उपभोग में डूबे लोगों को दूसरे तबका के लोग मरे या जिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। और यही कुछ इस प्रकार से अर्थ है। और अतः हम कह सकते हैं कि कवि उक्त पंक्तियों के माध्यम से समाज में फैले असमानता एवं विषमता को बतलाने का बेहतरीन प्रयास किए हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे कई लोगों का यह राय होता है कि नहीं, लोग बाहर या फिर बाहरी या भीतरी या फिर लोकल, इस तरह के मुद्दे होते हैं, इस तरह के बात होते हैं। खैर, मैं ज़्यादा इस पर कमेंट इसलिए नहीं करूँगा क्योंकि मुझे अभी सिलेबस पे आने हैं, ठीक है। तो इसमें ये समझना है फ्रेंड्स एक्चुअली कि हमें जहाँ हमारा जन्मभूमि है, मान लीजिए आपका जन्म एक रांची के छोटे से गांव में हुआ है, तो हमें ना इस तरह से एक सर्कल के रूप में सोचना चाहिए। इस तरह से हमें इससे बाहर निकलते हुए कल्याण के काम करने चाहिए। मतलब जहाँ आपका जन्म हुआ है पहले उसके कल्याण के बारे में सोचिए, वहाँ के आसपास के लोगों को सशक्त करने का सोचिए। उसके बाद आता है आपका प्रखंड, उसके बाद आता है आपका जिला, उसके बाद आता है आपका राज्य, उसके बाद आता है आपके देश और उसके बाद आता है विश्व। मतलब पूरा विश्व ही हमारा घर है। लेकिन यह जो विकास का दौर है ना, इस तरह से होना चाहिए। आपको कल्याण इस तरह से करना है कि आप अपने अपने परिवेश को अच्छा बनाइए, देन आप अपने प्रखंड को अच्छा बनाइए, देन आप अपने जिला को अच्छा बनाइए, देन आप अपने राज्य के लिए काम कीजिए, देन आप अपने देश के लिए काम कीजिए। क्योंकि कहीं ना कहीं ये मैटर करता है। तो समानता, समानता का ही तो बात करते हैं कि जो चीज़ें सबके लिए है वह चीज़ें यहाँ के लोगों के लिए भी होना चाहिए। आप एक छोटे से एग्जाम्पल ले लीजिए गवर्नमेंट जॉब की, आप कंपैरिजन कर सकते हैं दूसरे राज्यों से झारखंड में क्या सीन होता है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अच्छे से पढ़ाई करना है। अभी बहुत अच्छा एक स्थानीय नीति गवर्नमेंट ने दे रखा है, इसको ध्यान में रखते हुए आप अच्छे से तैयारी कीजिए, मेहनत कीजिए, अपना सिलेक्शन लीजिए और अपने राज्य को सेवा दीजिए। सिर्फ पैसे कमाना ही मोटो नहीं होना चाहिए कि हाँ हमने जॉब ले लिया, अब चलो हमारा अच्छा हो गया, अब हम कुछ नहीं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। कुछ जॉब लेके कुछ अच्छा करना है, कुछ बड़ा करना है। क्योंकि अभी भी आप देखेंगे झारखंड में बहुत गरीबी है, लोगों को बस रहने के साधन नहीं है, खाने को चीज़ें नहीं हैं। अगर बहुत लोग इन सब चीज़ों से रूबरू ही नहीं हो पाते हैं, इसलिए उन्हें पता नहीं चलता है। तो इसलिए भी पढ़ना है, ऐसा नहीं, ये एक मोटिव होना चाहिए, आप एक इंस्पिरेशन होना चाहिए कि मुझे इसलिए पढ़ना है ताकि मैं दूसरों के लिए कुछ कर सकूं। सिर्फ अपने कल्याण के लिए तो खाना वाला वो तो फिर जानवर भी सोचते हैं ना कि मुझे बस खाना मिल जाए, मैं मस्त हूँ। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए पढ़ाई करना है और अपना बेस्ट देना है। और बार बार बोलता हूँ कि कुछ करना है अपने राज्य के लोगों के लिए, अपने देश के लोगों के लिए, अपने पूरे समाज के लिए कुछ करना है, ठीक है। चलिए, यह तो हुआ फ्रेंड्स यह पोइम का। अब हम लोग यहाँ पे बैक टू बैक कुछ प्रश्न देखेंगे। उससे पहले बता दूं, अगर आप झारखंड सचिवालय या फिर JSSC द्वारा कंडक्ट होने वाले अन्य एग्जाम का तैयारी करना चाहते हैं तो आप Study4Goals ऐप डाउनलोड कीजिए। यहाँ पे कंप्लीट वीडियो लेक्चर और complete hand written PDF notes, previous year papers, full length test, chapter wise sectional test और कई फ्री टेस्ट हम लाते हैं। वीक में 3 से 4 फुल लेंथ फ्री टेस्ट होते हैं फ्रेंड्स, तो वहाँ पे जा सकते हैं। और अगर कुछ कोर्स, पेड कोर्सेज भी हैं तो इतने मिनिमम है कि वो ऐप को मेंटेन करने के लिए बस, तो आप सपोर्ट कर सकते हैं Study4Goals के, Study4Goals के कंटेंट को शेयर करके, ठीक है। तो चलिए बिना देरी किए आते हैं कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्नों पे। और पहला प्रश्न यह है फ्रेंड्स कि नाच बांदर नाच रे कविता केकर लिखल है? और यह प्रश्न ऑब्वियसली अच्छा प्रश्न है, आपको ध्यान रखना चाहिए। तो श्रीनिवास पानूरी के द्वारा यह कविता लिखा गया है।
अच्छा, कुछ और बातें मैं पिछले पिछला जब वीडियो बना रहा था बड़का बुजुर्ग भग, भगवान बिरसा के बारे में, तो वहाँ पे मैं स्टार्टिंग में आपको बताया था कि 15 नवंबर 1875 को भगवान बिरसा मुंडा का जन्म हुआ था। लेकिन जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बता रहा था वहाँ पे 1975 टाइप था। तो प्लीज़ ये छोटे छोटे मिस्टेक्स हैं, आप ये टाइपिंग एरर है, आप ये इन सब चीज़ों को खुद से ही करेक्ट करेक्ट कर लीजिएगा। और कमेंट बॉक्स में जो छोटा मोटा मिस्टेक होता है तो उसे आप लिख दिया कीजिए। बाकी मैं जब प्रैक्टिस सेट लाऊंगा तो वहाँ पे सब रिपीट करूँगा बार बार, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, नाच बांदर नाच रे कौन किताब से लेल गेल है? तो ऑब्वियसली आँखिक गीत। अभी जब हम लोग कहानी पढ़ के इन प्रश्नों को पढ़ते हैं तो फटाक से आंसर हो जाता है, लेकिन जब ये मिक्स रूप में 100 क्वेश्चन के रूप में आएगा तो थोड़ा कन्फ्यूजन होगा, तो इसको बार बार पढ़ना है, बाकी मिक्स रूप में मैं दूंगा। आगे आज का तीसरा प्रश्न है, नाच बांदर नाच रे कविता में बांदर के आशय है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, झारखंडी मूल निवासियों के संदर्भ में बांदर शब्द का प्रयोग कविता में किया गया। कविता क्या होता है? आशय होता है, चीज़ों को मानवीकरण कहीं किया जाता है, कहीं पे एज ए आशय उसका प्रयोग किया जाता है या उसका कुछ अर्थ निकाला जाता है, ठीक है। चौथा प्रश्न है, ई कविता हमर सर्वनाम केकर खातिर प्रयोग भेल है? तो हमर खातिर माछ रे और फिर हमर खातिर दलान घर, इस तरह से प्रयोग है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? गैर झारखंडी शोषक वर्ग, पूंजीपति वर्ग के लिए इसका उपयोग किया गया है। ई कविताएं तोर सर्वनाम केकर खातिर यूज किया गया? तो तोर खातिर गाछ रे, तोर खातिर सुसनी साग रे, तो तोर शब्द किसके लिए उपयोग किया गया? तो झारखंड के मूल निवासी आदिवासियों के संदर्भ में यूज किया गया। छठा प्रश्न है, नाच बांदर नाच रे मोर चाहे बाच रे, तोर खातिर सुसनी साग हमर खातिर माछ रे, उक्त पंक्ति के लिखवैया हथिन। तो उक्त पंक्ति कौन किताब से लिया गया है, कौन पोएम से लिया गया, कौन लिखवैया है, इस तरह के कई प्रश्न बन सकते हैं। तो मैं एक ही प्रश्न शामिल कर रहा हूँ, लेकिन आपको सब समझना है कि किस तरह से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, श्रीनिवास पानूरी जी, ठीक है। आगे आज का सातवां प्रश्न है फ्रेंड्स, नाच बांदर नाच रे आँखिक गीत किताबे के कैवा कविता है। तो कुछ नहीं कह सकते हैं जीएसएससी को, कुछ भी पूछ देगा, तो आपको हमको भी कुछ भी करके रखना है, हम पूरी तरह से एकदम तैयार रहना है अपने साइड से। तो इसका सही आंसर होगा इक्यानवा, ठीक है, इक्यानवा पोएम है, ठीक है, इस पुस्तक का। आठवां प्रश्न है, हमर खातिर सोना चांदी तोर खातिर कांच रे, नाच बांदर नाच रे मोर चाहे बाच रे, उक्त पंक्ति कौन किताबे से लेल गेल है? तो सही आंसर आँखिक गीत से। आगे प्रश्न है, हमर खातिर दलान घर तोर खातिर गाछ रे, नाच बांदर नाच रे मोर चाहे बाच रे, ई पाता मतलब पंक्ति ककर लिखल है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, कोई नहीं हो जाएगा, ठीक है। ये किनके द्वारा लिखा गया? श्रीनिवास पानूरी जी के द्वारा। इसके अलावा प्रश्न कई और बन सकते हैं कि मान लीजिए इस पोएम को दे देगा और ढलान का आशय क्या है, गाछ का आशय क्या है, बांदर किसके लिए उपयोग किया गया है, मोर माने की होवे है। तो इस तरह से कई प्रश्न पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो और प्रश्नों के लिए आप, हम जो हमारा ऐप है वहाँ पे मैं, यहाँ पे अगर मैं 9 प्रश्न बताया हूँ तो कोशिश करूँगा कि मैं वहाँ पे 20 से 25 प्रश्नों को इस चैप्टर से लाऊं, ताकि इस चैप्टर से तीन, दो से तीन प्रश्न देखेंगे आप, अगर पुराने प्रीवियस ईयर का एल्गोरिदम देखेंगे तो 2 से 3 प्रश्न इस पोएम से रहेंगे। तो यहाँ से 20 क्वेश्चन भी अगर मैं करवा देता हूँ तो इनफ है, वहाँ से बाहर प्रश्न नहीं होगा। और चूँकि आप समझ रहे हैं, समझ चुके हैं, तो घुमा के भी प्रश्न पूछेगा तो ईजिली आंसर कर पाएंगे। तो मैं बता दे रहा हूँ, इस कविता से बनने वाले अन्य 15 प्लस महत्व वस्तुनिष्ठ प्रश्न Study4Goals android app का जो चैप्टर वाइज सेक्शनल टेस्ट है वहाँ पे अपडेट कर दिया जाएगा, ठीक है। आप वहाँ पे जाके अटेम्प्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो अगला क्लास होगा, इसके अलावा किसी प्रकार का क्वेरी है तो आप हमारे नंबर 8986772277 पे व्हाट्सअप करें या फिर कॉल भी कर सकते हैं, आपका क्वेरी का सॉल्यूशन किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्लास जो होगा फ्रेंड्स वह होगा इसी पुस्तक का 33वां पोएम खोरठा हाई खोरठा कविता। खैर इससे भी पहले आएगा फ्रेंड्स खोरठा ग्रामर का, खोरठा व्याकरण का पहला वीडियो मैं लाऊंगा, जो Study4Goals से नेक्स्ट क्लास आएगा वह ग्रामर का होगा, ठीक है। और जो फ्रेंड्स वीडियो तो आपको यूट्यूब पे मिलेंगे ही, अगर आप चीज़ों को व्यवस्थित रूप से देखना चाहते हैं और Study4Goals को सपोर्ट करना चाहते हैं ताकि एक हम अच्छे, अच्छा प्लेटफॉर्म बना सके, और हमारा काम सिर्फ लोगों को, झारखंड के लोगों को शिक्षित ही नहीं करना, झारखंड की जो संस्कृति है, कई ऐसे चीज़ें हैं जो छुपा हुआ है, जो लोगों तक नहीं पहुंचा है, तो उसे हम लाने का प्रयास करेंगे। तो आप अगर JSSC CGL Jharkhand सचिवालय S4G complete Khortha course हमने एक बनाया है, जिसमें आपको complete video lecture, chapter wise sectional test, hand written PDF notes, विगत वर्ष के प्रश्न, फुल लेंथ खोरठा टेस्ट और very very important doubt clearance के लिए व्हाट्सएप ग्रुप, जहां पे आप अपने क्वेरीज टेक्स्ट कर सकते हैं। इन सब के लिए हमने जितना मिनिमम प्राइस हो सकता था 499 रखने का प्रयास किया है। तो अगर आप सक्षम हैं तो इसे पे करें, और अगर आप इसके अभाव में लग रहा है कि मैं पढ़ नहीं पाऊंगा तो भी आप करेक्ट करें Study4Goals से। आप पैसे के अभाव में ऐसा नहीं हो कि आप पढ़ें ना, आप सिर्फ अपनी गलतियों से ही आपका सिलेक्शन नहीं होगा। बाकी ये Study4Goals आपको गाइडेंस दे रहा है, बुक्स कौन पढ़ने वह बता रहा है, आपको खाली आपको ऑनेस्टी देना है और सबका समय देना है। थोड़ा सा ना, एक मैं बात कई बार कुछ टेक्स्ट देखा हूँ उस संदर्भ में मैं बोल रहा हूँ कि अच्छा बनने और अच्छा बनाने दोनों में समय लगता है फ्रेंड्स, तो इसे वेट करना है। आपको चीज़ें धीरे धीरे सब प्रोवाइड किया जाएगा, आपको चीज़ें धीरे धीरे सब बताया जाएगा। पैनिक नहीं होना है, हड़बड़ाना नहीं है, क्योंकि सामने वाले का परिस्थिति भी समझना है। परिस्थिति को समझते हुए या तो क्वेरीज, परिस्थिति को समझते हुए क्वेरीज भी आपके होने चाहिए, ठीक है। बाकी आप इस कोर्स से जुड़िए, Study4Goals को सपोर्ट कीजिए। अगर आपको हमारे वीडियोज़ अच्छे लग रहे हैं तो आप, तो प्लीज़ आप हमारे वीडियोज़ को अपने स्टेटस में लगाया कीजिए, अपने मित्रों के साथ शेयर किया कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका बेनिफिट उठा सकें। इसके अलावा JSSC CGL Jharkhand सचिवालय का खोरठा भाषा का free previous year question paper या फ्री फुल लेंथ टेस्ट आज या कल से ही आने शुरू हो जाएंगे, तो आप इसे भी Study4Goals ऐप पे जाके दे सकते हैं। इसके अलावा Study4Goals पे एक बहुत अच्छा सुधांशु सर के द्वारा कंप्यूटर नॉलेज पढ़ाया जा रहा है, कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन बताए जा रहे हैं, तो एग्जाम में 20 प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं, 60 मार्क्स आता है पेपर 3 में। तो आप इसे भी फॉलो कीजिए, आपको वाकई में बता रहा हूँ यह जो कंटेंट है आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। इसके अलावा फ्रेंड्स आप लोग तैयार, हाँ वन मोर थिंग कि ज्योग्राफी, झारखंड का ज्योग्राफी मैं खुद ही विकास सर से प्रभावित हूँ कि इतने अच्छे तरीके से चीज़ों को एक मैप के जरिए से झारखंड का भूगोल इतने अच्छे से बता रहे हैं कि आपको फॉलो करना चाहिए। आप मैं बता रहा हूँ इस सीरीज का आप दूसरा क्लास जाके देखिए, उसके बाद फिर कमेंट कीजिए कि सर ने कैसे बताया है। तो बहुत सर काफ़ी अपना समय निकाल के मेहनत कर रहे हैं आप सबों के लिए, तो आपको भी सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि सामने वाले बंदे ने मेहनत किया, अच्छे से कंटेंट बनाया, और जब तक उसे लोग देखेंगे नहीं, हमारा 3 करोड़ प्लस आबादी है, तो अगर लोग जानेंगे ही नहीं तो फिर बेनिफिट क्या हुआ। तो इसे शेयर कीजिए, खुद भी देखिए और इसका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेनिफिट उठाइए, साथ ही अपने राज्य को जानने के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इसका सदुपयोग कीजिए। तो फ्रेंड्स यह था आज का वीडियो, और बाकी मैं हर दिन की तरह फिर रिपीट करता हूँ कि पढ़ने का बेस्ट तरीका है टेक्स्ट बुक। टेक्स्ट बुक पूरा कंप्लीट हो जाए तभी यूट्यूब का सहारा लेना है, बाकी टेक्स्ट बुक में लगे रहना है, नहीं तो पता चलेगा कि सिलेबस 10% कंप्लीट हुआ और एग्जाम का डेट आ गया। आपको टेक्स्ट बुक पढ़िएगा तभी पता चलेगा कि हाँ भाई इतना पेजेस मेरे बचे हुए हैं, हिस्ट्री सेक्शन बचा हुआ है, पॉलिटी सेक्शन बचा हुआ है। तो टेक्स्ट बुक में जाकर पढ़िए, टेक्स्ट बुक बेस्ट नोट्स है। मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं बस पढ़ाने के लिए आपको पहली बार नोट्स बना रहा हूँ, लाइफ में मैं कभी नोट्स नहीं बनाया। क्यों? क्योंकि टेक्स्ट बुक ही मुझे नोट्स लगता था कि इतने अच्छे से चीज़ें समराइज करके वहाँ पे दिए रखे होते थे, बाकी मैं बुक में ही साइड साइड बाएँ दाएँ उसे पूरा फुल कर देता था और उसी तरह से पढ़ता था। तो प्लीज़ आप इस स्ट्रैटेजी को फॉलो कीजिए। और Study4Goals का ओरिजिनल फ़ी है आपका सिलेक्शन, जिन्होंने आने वाले एग्जाम में सिलेक्शन लिया उन्होंने Study4Goals को फ़ी दिया, बाकी लोगों का उधार ही रहा, ठीक है। चलिए तो मैं फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियोज़ के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए और तैयारी जारी रखिए। तो friends all the best for your upcoming exams and for your preparation. जय हिंद, जय झारखंड एंड जोहार।